हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम आपकी नाइन्थ क्लास की गणित की वर्कशीट नंबर छिहत्तर करने वाले हैं, जो कि 25 जनवरी के लिए है। हम बेटा इसमें घनाभ और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल के बारे में पढ़ेंगे। पृष्ठ क्षेत्रफल हम जानते हैं, जिस चीज़ पर हम हाथ लगा सकते हैं क्षेत्रफल होता है। तो कहते हैं घनाभ। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि घनाभ की बाहरी सतह छह आयताकार पृष्ठों की होती है। घनाभ जो होता है, घर की तरह जिसकी आकृति होती है, उसकी छह आयताकार पृष्ठ होती हैं। ठीक है जी, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है ये चित्र के अंदर, जिन्हें घनाभ के फलक भी कहते हैं। ये क्या है? फलक है। इनको खोल देंगे तो इस तरह से आ जाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ठीक है जी। घनाभ की लंबाई एल, चौड़ाई बी और ऊंचाई एच मान लेते हैं। घनाभ के छह आयताकार फलकों के क्षेत्रफल S one, S two, S three, S four, S five, S six आप आकृति में देख सकते हैं। पूरे घनाभ का संपूर्ण क्षेत्रफल निकालने के लिए इन सभी फलक जो हैं आपके आयताकार जो फलक हैं, इन सब का क्या निकालना पड़ेगा आपको? एरिया निकालना पड़ेगा। तो टोटल एरिया आ जाएगा आपका, कुल क्षेत्रफल आ जाएगा आपका। छह आयताकार फलकों के क्षेत्रफल का योग करने का प्राप्त होता है। ठीक है जी, पूरे संपूर्ण क्षेत्रफल जो होगा छह तो छहों का योगफल प्राप्त, क्षेत्रफल का योग प्राप्त करने पे होगा। ये लिख दिया टोटल सरफेस एरिया यानी कुल क्षेत्रफल S one plus S two plus S three plus S four, सारे फलकों के क्षेत्रफल का योग यानी कि। और हम जानते हैं इसमें अगर लंबाई और चौड़ाई आ रही है तो इसमें भी लंबाई चौड़ाई आएंगी, दो में लंबाई चौड़ाई आएंगी। ठीक है, दो के अंदर चौड़ाई और ऊंचाई आएगी और दो में आपकी लंबाई और ऊंचाई आएंगी। तो ये आपका फॉर्मूला इस तरह से बन जाएगा। घनाभ का टोटल, घनाभ का कुल क्षेत्रफल यानी कि टू ब्रैकेट में एल बी प्लस का बी एच प्लस का एच एल, ये आपको याद रखना बेटा। यदि हम घनाभ के निचले और ऊपरी फलकों को छोड़ दें, नीचे का और ऊपर का छोड़ दें, तो बाकी चारों फलकों का क्षेत्रफल क्या होता है? घनाभ के पार्श्व क्षेत्रफल कहते हैं इसको हम। ऊपर और नीचे का छोड़ दें, सिर्फ चार दीवार के क्षेत्रफल निकाल लें तो उसको पार्श्व क्षेत्रफल यानी कि लेटरल सरफेस एरिया कहते हैं। अर्थात लेटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या हो गया? S three plus S four plus five plus S six, two bracket के अंदर बी एच प्लस में एच एल, और क्या हो जाएगा टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी। ठीक है जी, ये आपका आपका लेटरल सरफेस एरिया यानी कि पार्श्व क्षेत्रफल का फॉर्मूला है टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी, इसको आप याद रखेंगे। आगे देखिए, उसने ने एग्जाम्पल दे दिया है, एग्जाम्पल किस तरह से वो समझिए। कहता है एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई क्रम से पाँच मीटर, चार मीटर और तीन मीटर है। ये आपका एल हो गया, ये बी हो गया और ये आपका एच हो गया। कमरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कमरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या फॉर्मूला लगा देंगे? टू ब्रैकेट में एच बी प्लस में B L B plus B H plus H L.
बी पार्ट में उसने पूछा है साढ़े सात यानी कि सात रुपये पचास पैसे प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इस कमरे की दीवारों और छत पर सफेदी का करने का व्यय आपको ज्ञात करना है। ये कितना खर्चा आपका हो जाएगा। तो पहले तो कमरे का संपूर्ण क्षेत्रफल टू ब्रैकेट में एल बी प्लस का बी एच प्लस में एच एल लगा देंगे, टू तो टू रहेगा, एल बी का मतलब पाँच चार, फिर चार तीन, फिर तीन पाँच हो जाएगा। ठीक है जी, कैलकुलेशन कर लेंगे आपका, ये आपका चौरानवे मीटर स्क्वायर आ जाएगा। कमरे की लंबाई की बात करेंगे, लंबाई पाँच है, चौड़ाई चार है, ऊंचाई आपकी तीन दे ही रखी है। कमरे की दीवार और छत का क्षेत्रफल यानी कि सफ़ेदी का क्षेत्रफल, टू ब्रैकेट में बी एच प्लस में एच एल, ये आपका हो जाएगा चार दीवारी का क्षेत्रफल, और एल बी क्या हो गया आपका छत का क्षेत्रफल। छत पर भी आप लगाएँगे क्योंकि पेंट सफ़ेदी, उसके बाद आपने ये क्या लगा दिया, सबकी वैल्यू रख देंगे, एल की जगह एल की वैल्यू, बी की जगह बी की वैल्यू, और आपका आंसर आ जाएगा चौहत्तर मीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल आया चौहत्तर मीटर स्क्वायर और एक मीटर का जो खर्चा था वो साढ़े सात रुपये है। ठीक है, तो कमरे की दीवारों और छत पर सफ़ेदी का कुल खर्चा कितना हो जाएगा, चौहत्तर की साढ़े सात रुपये से आप क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, पाँच सौ पचपन रुपये आपका आंसर आ गया। उसके बाद हम देखें घन दे रखा है हमने, घन क्या होता है, जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई क्या होती है, सब बराबर होती है। घन एक ऐसा घनाभ है जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई बराबर होती है। यदि घन का प्रत्येक किनारे की हम की भुजा को ए मान लें तो पूरे घन का संपूर्ण क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, two A A, two A A, two A A, यानी कि A square A square A square, तीन ए स्क्वायर हो जाएगा, तीन दूनी छः ए स्क्वायर हो जाएगा। घन का संपूर्ण क्षेत्रफल आपका हो गया छः ए स्क्वायर। यदि हम घन के निचले और ऊपरी फलकों को छोड़ दें तो बाकी चारों फलकों के क्षेत्रफल का घन का पार्श्व क्षेत्रफल यानी कि lateral surface area L S A, या हम इसको चार दीवार का क्षेत्रफल भी कहते हैं, क्या हो जाएगा two A square plus A square, यानी कि चार ए स्क्वायर। घन का पार्श्व क्षेत्रफल कितना होता है, चार ए स्क्वायर। क्या था उदाहरण, एक पॉइंट पाँच मीटर भुजा वाली एक घनाकार पानी की टंकी का संपूर्ण क्षेत्रफल तथा पार्श्व क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कहता है यदि चारों पार्श्व बाहरी पृष्ठों पर 25 सेंटीमीटर भुजा वाली वर्गाकार टाइलें लगाई जाती हैं तो कितनी टाइलों की जरूरत होगी। टाइल लगाई गई हैं, टाइल की संख्या पूछ रहा है, संख्या निकालने के लिए बड़ी चीज़ को छोटी चीज़ से भाग कर देंगे। कहाँ लगाई हैं टाइलें, सिर्फ चार दीवारी पर, तो चार दीवारी का क्षेत्रफल यानी कि कर्व सरफेस एरिया जो होगा, यानी कि पार्श्व क्षेत्रफल जो होगा, उससे को हम भाग कर देंगे एक टाइल के क्षेत्रफल से। ठीक है, और वर्गाकार टाइल आपकी, अब वर्ग का क्षेत्रफल जानते हैं तो पहले संपूर्ण क्षेत्रफल निकाल देते हैं। घनाभाकार टंकी क्या संपूर्ण क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर, ए दे रखा आपको एक पॉइंट पाँच, दो बार लिख दिया, गुणा कर दी, कितना आ गया तेरह पॉइंट पाँच। ठीक है, घनाकार टंकी की पार्श्व क्षेत्रफल चार ए स्क्वायर, चार एक पॉइंट पाँच गुना एक पॉइंट पाँच, गुणा कर देंगे कितना आ गया आपका नौ मीटर स्क्वायर, यानी कि नौ हज़ार सेंटीमीटर कर सकते हैं इसको। कहता है एक टाइल का क्षेत्रफल, एक टाइल है पच्चीस इंटू पच्चीस, छः सौ पच्चीस, टाइलों की संख्या निकालनी है तो मैंने कहा कि बड़ी चीज़ को छोटी चीज़ से भाग कर देंगे, नौ हज़ार नब्बे हज़ार को छः सौ पच्चीस से भाग करा तो आपका आ गया एक सौ चवालीस टाइल है।
ठीक है, अब देखिए आगे क्या कहता है। अभ्यास के प्रश्न दिए हैं उसने। पहला प्रश्न देखते हैं, कहता है घनाभाकार डिब्बे का किनारा दस सेंटीमीटर लंबाई का है। घनाकार डिब्बा है जिसकी किनारा की लंबाई है दस सेंटीमीटर तथा एक अन्य घनाभाकार डिब्बे की लंबाई, एक घनाभाकार डिब्बे की लंबाई है, चौड़ाई और ऊंचाई दे रखी है बारह पॉइंट पाँच लंबाई, चौड़ाई दस और ऊंचाई आठ। किस डिब्बे का पार्श्व क्षेत्रफल अधिक है? किस डिब्बे का पार्श्व क्षेत्रफल आपको अधिक है, घनाकार या घनाभाकार, ये आपको बताना है, और कितना अधिक है ये बताना है। पहले तो पार्श्व क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर उसके बाद उसने कहा किस डिब्बे का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कम है और कितना कम है। तो पहले हम पार्श्व क्षेत्रफल निकालेंगे दोनों का ही, ठीक है जी, और बता देंगे किसका अधिक है। तो चलिए देखते हैं। पहले में आपकी जो घनाकार डिब्बा है उसकी लंबाई दे रखी है आपको दस, जो घनाभाकार है उसकी लंबाई है बारह पॉइंट पाँच आप देख लीजिए, चौड़ाई है आपकी दस और ऊंचाई है आपकी आठ, ठीक है। तो घनाकार डिब्बे का लेटरल सरफेस एरिया लिख दीजिए, इतना बड़ा पार्श्व क्षेत्रफल लिख के एल एस ए लिख देंगे। ये क्या होता है आपका चार ए स्क्वायर, चार तो चार रहेगा, ए का मतलब है दस, दस को कितनी बार लिख दें, दो बार, दस गुणा दस हो जाएगा। ये कितना हो गया दस गुणा दस, दस धाम सौ, सौ चौक चार सौ, ये कितना हो गया आपका चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। अब घनाभाकार डिब्बे का निकाल देंगे, घनाभाकार डिब्बे का लेटरल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा आपके पास, four sorry two H bracket में एल प्लस बी, ठीक है जी, यही होता है फार्मूला हमारे पास। तो टू तो टू रहेगा, एच का मतलब है हमारे पास आठ और एल प्लस बी, एल है बारह पॉइंट पाँच और एच हमें दे रखा था दस, ठीक है जी। ये बारह और आठ दो अट्ठे कितना हो जाएगा आपका, सोलह हो जाएगा, और इसको जोड़ दिया बारह और दस कितना होगा बाईस पॉइंट पाँच, ये हो गया सोलह पंजे अस्सी, हासिल लगे आठ, एक अंक के बाद दशमलव है, सोलह दूनी बत्तीस और आठ चालीस, हासिल लगे चार, सोलह दूनी बत्तीस और चार छत्तीस, ये आ गया तीन सौ साठ, पॉइंट के बाद की जीरो तो बेकार है, कितना हो गया तीन सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर उसने हमसे पूछा किस डिब्बे का पार्श्व क्षेत्रफल कम है, कम है या अधिक है, देख रहे हैं अधिक है, ये पूछा है किस डिब्बे का पार्श्व क्षेत्रफल अधिक है, तो इसका आया चार सौ, इसका आया चार सौ साठ, तो घनाकार डिब्बे का पार्श्व क्षेत्रफल अधिक है, लिख देंगे घनाकार डिब्बे का पार्श्व क्षेत्रफल अधिक है।
घनाकार डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है। कितना अधिक है ये पूछा है, तो 400 था उसका और घनाभाकार का 360 आया है, तो माइनस कर देंगे, कितना आएगा आपके पास, 40 सेंटीमीटर स्क्वायर अधिक है जी। ठीक है, अब सेकंड पार्ट में उसने हमसे क्या पूछा वो देख लेते हैं हम एक बार। किस डिब्बे का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कम है, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल किसका कम है ये बताना है। तो पहले कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल दें, तो पहले घन का निकाल दें, घनाकार डिब्बे का टोटल सरफेस एरिया निकाल देंगे। क्या हो जाएगा ये आपके पास जी, चार सिक्स ए स्क्वायर। क्या हो जाएगा आपके पास जी, सिक्स ए स्क्वायर। सिक्स तो सिक्स रहेगा, ए आपका दस है, दस का स्क्वायर यानी कि दो बार लिख दें, दस इंटू दस, दस धाम सौ, सौ छिक्के छः सौ, छः सौ सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया आपके पास घना घनाकार का। और घनाभाकार का निकाल दें, घनाभाकार का टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, टू ब्रैकेट में L B, L B plus का बी एच प्लस का एच एल, ठीक है जी, ये होता है। तो टू तो टू रहेगा, एल कितना है बारह पॉइंट पाँच, ठीक है, थोड़ा सा और इधर से ले आते हैं हम, टू तो टू रहेगा, एल है बारह पॉइंट पाँच और बी है आपके पास दस, ये हो गया दस, एच हो गया आठ, ये एच हो गया आठ और ये हो गया आपके पास एल आपका बारह पॉइंट पाँच। अब इसकी कैलकुलेशन करनी है हमको, दो तो दो रहेगा, बारह पॉइंट पाँच धाम कितना हो गया एक सौ पच्चीस हो गया आपके पास, दस अट्ठे अस्सी हो गया आपके पास, और बारह पॉइंट पाँच अट्ठे कितना हो गया आपके पास सौ हो जाएगा। ठीक है, तो अब इसको आप जो है क्या कर देंगे जी, प्लस कर दीजिए सबको, दो तो दो रहेगा, ये आपका पास सौ है ही, तो सौ अस्सी और एक सौ पच्चीस कितना हो गया ये आपके पास, दो सौ पाँच, तीन सौ पाँच हो गया। कितना हो गया जी आपके पास, तीन सौ पाँच, तीन सौ पाँच दूनी छः सौ दस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो उसने पूछा था किसका कुल क्षेत्रफल कम है, तो घन का कम है, छः सौ आया था घन का, इसका छः सौ दस आया है घन आपका, तो लिख देंगे घनाकार डिब्बे का कुल यानी कि टोटल सरफेस एरिया कम है। कितना कम है ये भी बताना है जिसको, तो ये पता करने के लिए हम क्या कर देंगे, कितना कम है, 610 में से 600 माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा आपके पास 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस तो अब हम देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में ये कहता है कि एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई आपको 6, 5 और 4 सेंटीमीटर दी है। कहता है कमरे का संपूर्ण क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कहता है पाँच रुपये प्रति मीटर की दर से कमरे की चार दीवारी दीवारों और छत पर सफ़ेदी करने का व्यय भी ज्ञात करना है आपको। पहले आपको कमरे का संपूर्ण क्षेत्रफल ज्ञात करना है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई छः पाँच चार है। तो देखिए भाई जी छः पाँच चार आपको लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दे रखी है। सबसे पहले आपको निकालना कमरे का संपूर्ण क्षेत्रफल, यानी कि कमरे का टोटल सरफेस एरिया। ठीक है जी, ये इसको निकालना है। कमरे का टोटल सरफेस एरिया क्या है जी आपके पास, आप जानते हैं फार्मूला होता है टू ब्रैकेट में एल बी प्लस में बी एच प्लस में एच एल एच एल। ठीक है जी, ये आप रख दिया आपने फार्मूला, इनकी वैल्यू रख देंगे। एल है आपके पास छः, बी है आपके पास पाँच, बी है आपके पास पाँच, एच है आपके पास चार, एच है आपके पास चार, एल है आपके पास छः। तो बस इनकी गुणा कर लीजिए, कैलकुलेशन कर लेंगे आप थोड़ी सी। दो तो दो रहेगा, छः पंजे तीस, पाँच चौक बीस, छः चौक चौबीस, इनको जोड़ देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा जी ये पचास और बीस चौहत्तर हो जाएगा। कितना हो गया जी ये चौहत्तर हो गया। ठीक है, दो से गुणा कर दें हम इसकी तो ये हो जाएगा दो चौक आठ और दो सत्ते चौदह, एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब उसने कहा था सफ़ेदी भी हमने करी है, चार दीवारी पर करी है और छत पर करी है, तो हम सफ़ेदी का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, सफ़ेदी कहाँ कहाँ करी है। ठीक है, सफ़ेदी का क्षेत्रफल दूसरे पार्ट के लिए कर रहे हैं हम। क्या यहाँ पर है? चार दीवारी पर। चार दीवारी क्या होगा? टू एच ब्रैकेट में एल प्लस बी। और कहाँ करिए आपने जी? छत पर करिए तो छत का हो जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई। तो टू तो टू रहेगा, एच का मतलब है चार और एल भी कितना है? छः और पाँच। एल है आपके पास छः, चौड़ाई है आपके पास पाँच। दो चौक हो गया आठ, ये हो गया आपका ग्यारह और छः पंजे हो गया आपके पास तीस। ग्यारह अट्ठे अट्ठासी प्लस में तीस, अट्ठासी प्लस में तीस कितना हो जाएगा जी आपका? आठ और ग्यारह, एक सौ अट्ठारह आपका हो जाएगा, एक सौ अट्ठारह सेंटीमीटर स्क्वायर। अब उसने कहा है कि एक सेंटीमीटर पर जो सफ़ेदिया खर्च है वो कितना है? पाँच रुपये। वन सेंटीमीटर स्क्वायर पर सफ़ेदिया खर्च, वन सेंटीमीटर स्क्वायर पर सफ़ेदी का खर्च या वह सफ़ेदी का खर्च कितना था हमारे पास? पाँच रुपये। कितना है? पाँच रुपये। तो कितने सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया आपके पास? एक सौ अट्ठारह सेंटीमीटर स्क्वायर पर सफ़ेदिया खर्च। निकालने के लिए क्या कर देंगे? पाँच की एक सौ अट्ठारह से इंटू कर देंगे, ये हो जाएगा आपके पास पाँच अट्ठे चालीस, चार असल के पाँच कम पाँच चार नौ, पाँच एकम पाँच, ये हो गया आपके पास सेंटीमीटर स्क्वायर, सॉरी रुपये, पाँच सौ नब्बे रुपये आपका आंसर आ गया। इस तरह से आपकी वर्कशीट बेटा कंप्लीट होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।